नमस्कार, मैं हूं आपका होस्ट अविरल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Himachal Pradesh की। जी हां दोस्तों, Himachal Pradesh एक टूरिस्ट नगरी है और जिस प्रकार कोरोना महामारी ने काफ़ी सालों से यहां पर टूरिस्टों के आने जाने पर रोक लगा रखी थी, लेकिन अब वह रोक पूर्णतः खोल दी गई है। कोरोना महामारी भी अब धीरे धीरे हमारे भारत से और Himachal Pradesh से कोसों दूर जा रही है। उसी के चलते टूरिस्ट सीज़न भी आ रहा है। अगर हम बात करें इस समय शिमला मनाली की, तो यहाँ पर वीकेंड पर कुफरी, नारकंडा और मशोबरा में काफ़ी सैलानी उमड़ पड़े हैं। दोस्तों, हम अपने चैनल के माध्यम से आपको Himachal Pradesh की और अलग-अलग राज्यों के टूरिस्ट संबंधित और राजनीति संबंधित बहुत सारी वीडियोस दिखाते हैं। आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती होंगी। जो लोग चैनल पर नए हैं, प्लीज़ लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं टूरिस्ट सीजन की। स्पीति और किन्नौर जाने वाले टूरिस्ट नारकंडा में स्टे कर रहे हैं। जी हां, अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक भी एडवांस बुकिंग चल रही है। वीकेंड पर शिमला पहुंचने वाले सैलानियों ने रविवार को कुफरी, नारकंडा, मशोबरा और नालदेहरा का रुख कर लिया है। दोस्तों, यह शहरों के नाम मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, यह शिमला के एक खास डेस्टिनेशन है। मेन सिटी शिमला में बहुत से कम टूरिस्ट रुकना पसंद करते हैं। Himachal Pradesh में आकर Himachal Pradesh की वादियों और खूबसूरत नज़ारों का मज़ा लेना चाहते हैं। उसके लिए मेन सिटी शिमला में ना रुककर आजकल टूरिस्ट जो हैं कुफरी, नारकंडा, मशोबरा, नालदेहरा, शोगी आदि इत्यादि पर रुकते हैं। दोपहर बाद शिमला के रिज मैदान और माल रोड पर भी सैलानियों की खूब रौनक दिखाई देती है। हालांकि देर शाम बड़ी संख्या में सैलानी लौट भी गए हैं और रविवार को शहर के होटल भी काफ़ी खाली हो गए थे। यानी कि हम बात करें वीकेंड्स की, यानी कि अगर कभी भी छुट्टियां लंबी किसी भी टूरिस्ट को मिलती हैं तो वो शिमला मनाली की तरफ रुख करना शुरू कर रहे हैं। त्योहारी सीजन के दौरान शिमला में सैलानियों की आमद में इजाफा होना शुरू हो गया है। रविवार सुबह शिमला कुफरी सड़क पर ढली के पास हसन वैली में टूरिस्टों का काफ़ी बड़ा जमावड़ा दिखाई दिया। एनएच एक और टूरिस्ट वाहनों की कतारें और दूसरी ओर सैलानियों की भीड़ के कारण ट्रैफिक जाम की समस्या पेश आने लगी है। सैलानियों की आमद बढ़ने से शहर के आसपास पर्यटन स्थलों को के कारोबारी भी अच्छे खासे उत्साही हैं। कुफरी में हॉर्स राइडिंग का काम रफ्तार पकड़ रखा है। एडवेंचर स्पोर्ट्स संचालकों के पास भी ग्रुप का पहुंचना शुरू हो गया है।
मशोबरा और नालदेहरा में सैलानियों की आमद बढ़ने से पर्यटक कारोबारी काफ़ी उत्साहित हैं। अब हम बात करते हैं स्पीति और किन्नौर जाने वाले टूरिस्टों की। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी मात्रा में बाइक राइडर्स स्पीति, किन्नौर, लेह आदि जाते रहते हैं, जो कि आजकल नारकंडा में पहला स्टे करते हैं। अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक एडवांस बुकिंग चल रही है और काफ़ी संख्या में स्पीति जाने वाले टूरिस्ट और बाइक राइडर्स काफ़ी आ रहे हैं। कुफरी में भी पार्किंग न होने से काफ़ी पर्यटक परेशान दिखाई दिए। इसके अलावा वीकेंडों पर भी काफ़ी होटलों में 50 से 60 परसेंट की ऑक्यूपेंसी दर्ज की गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें बर्फ़ के दीवानों की, जी हां, बर्फ़ के दीदार के लिए rohtang दर्रे का रुख कर रहे हैं पर्यटक। कुल्लू मनाली की वादियों में पर्यटकों की भीड़ बढ़ने लगी है। सैलानियों की पहली पसंद रहने वाले 13,050 फीट ऊंचे rohtang दर्रे में लंबे अरसे बाद रौनक लौट आई है। यहां पिछले कई दिनों से पर्यटकों का मेला लगने लगा है। हालांकि अटल टनल बनने के बाद rohtang दर्रे की महत्ता कम हो गई है, लेकिन rohtang दर्रा अभी भी सैलानियों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। मनाली के पर्यटक कारोबारी गौतम प्रेम रोशन डोले और ओम प्रकाश का कहना है कि 14 अक्टूबर से मनाली में पर्यटकों का सैलाब उमड़ पड़ा है। rohtang के पर्यटक कारोबारी जगदीश ने भी बताया है कि लंबे अरसे बाद rohtang में पर्यटकों से रौनक लौट आई है। इसके अलावा अगर आप लोग शिमला मनाली यानी कि Himachal Pradesh में बर्फ़ का दीदार करना चाहते हैं या यहाँ की हसीन वादियों के साथ लुत्फ़ उठाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबरों पे हमें कॉल करके हमसे होटल बुकिंग आदि की जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों, नीचे जो कॉलिंग के नंबर दिखाई दिए हैं वहां हमारे होटल्स हैं। आप भी अपने होटल की सीट रिजर्व कर सकते हैं और वह भी एक बेहतरीन दामों के बाद। हम अपने चैनल के माध्यम से आपको आज अपने RASHAL HOMES की वीडियो भी शूट करके दिखाने वाले हैं। आशा करता हूं वीडियो देखने के लिए आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और शेयर भी ज़रूर करेंगे। मिलते हैं जल्दी अगली बड़ी जानकारी के साथ।